कर दिया गया है बहुत एक कमाल का फीचर एक आया है यूटूब कमेंटी टैब में और जैसे कि आप सभी जानते होगे जब भी हम यूटूब पर बोड़ पॉल करते थे पहले कुछ इस तरह से करते थे एक सिंपल सा टेस्ट लेकर बोड़ पॉल करते थे लेकिन अब क्या है अब हम इमेजस के साथ बोड़ पॉल कर सकते हैं कुछ इस तरह से तो दोस्तों कैसे आपको यूज करना है यह सब मैं आगे इस वीडियो में बताऊंगा उससे पहले जो कल के बिन रते उनके चैनल का लेंक मैंने कम्यूटी टैम में डाल रखा है आप जाकर उनको और आप देख रहे हैं टेकनिकल जगी यूटूब चैनल पर पहले बार आए हैं तो प्लेई चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल नोटिवेशन पर क्लिक कीजिए और अल सेलेक्ट का लिजिए तांके ऐसी ही हल्पुल वीडियो का नोटिवेशन आप तक यूटूब कम्यूटी टाइम एक निया फिचर एड किया गया है उसके बारे में हम जानेंगे कि उसको हम कैसे यूज कर सकते हैं बस आपको वीडियो को जरा सा भी स्केप नहीं करना तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों उस फिचर का हम यूज करेंगे देखिए आपको वीडियो को स्केप नहीं करना है अच्छे से देखना है मैंने यूटूब को उपन किया है और यूटूब को उपन करने के बाद मैं अपने जो चैनल लोगों पर क्लिक कर देता हूं उपर जो कॉर्णर पर है चैनल लोगों है मैं उस पर क्लिक कर देता हूं और उसके बाद यहां जूर चैनल पर मैं क्लिक कर देता हूं आप देखिए आपको वैसे ही करना जैसे मैं बता रहा हूं और उसके बाद मैंने यहां कम्यूंटी वाले सेक्षन में आकर इस पर क्लिक कर दिया है कम्यूंटी लिखा हुआ है आप देखिए और जिन भाईयों के वाज ये फीचर नेवल है तो सब जानते होंगे कि कैसे बोड़ पल करते हैं तो आपको जो नया फीचर मिला है और उसका इस्तमाल करकर आप इस तरह से इमज लगा सकते हैं जैसे के आप देख रहे हैं मैंने यहां पर चार पर क्लिक के आप नीचे देख सकते हैं आपके समने दो आइकन आ जाएंगे एक पोल का इकन है और एक पोस्ट का तो मैं पोल वाले पर क्लिक कर देता हूं और यहां पर देखिए इमज एंड टेस्ट लिखा आ गया है तो टेस्ट तो हम पहले कर देते थे जैसे के आप सभी करते हैं बोट पॉल तो अब हमें image select करनी है तो उसके लिए आपको image पर मैं click कर देता हूँ आपको भी इस तरह से करना है तो यहाँ पर देखिए आपके समने दो box आ जाएंगे तो नीचे लिखवा हुआ है option one option two तो आपको नीचे add option पर फिर से click कर देना है अगर आप चार image लगाना चाते हो तो देखो मैंने click किया adoption पर तो चार option आ गया है मेरे सामने तो center में क्या है gallery का icon आप उस पर click करोगे तो आप read right gallery में चले जाओगे और आपको वहाँ से एक thumbnail को select कर लेना है और उसके बाद आकर आपको यहां पर कुछ लिख देना है और post कर देना है तो दोस्तों मैं यहां से नहीं कर पाता क्योंकि मेरे phone में कोई दिक्कत है बस आपको समझाना था मैंने समझाया जो भी मैं post करता हूं अपने community time में मैंने वो दूसरे phone से करता हूं तो देखिए मैंने क्लिक किया है और गैलरी में आ गया है जहां से मैं कोई एक pick select करूंगा तो यह हट जाएगा यहां से यही problem है मेरे phone में बस यह बताना जुरूरी था तो इसलिए मैंने यह video upload की है बस आपको इस तरह से select कर लेना है जैसे मैंने आपको बताया है जैसे यहां पर हट गया आपके इस तरह से हटेगा नहीं है आपके यहां पर image select हो जाएगी और उसके बद आपको post पर click कर देना है ठीक है तो यह थी हमारी जो आज की जानकरी कैसा लगा आपको update तो दोस्तों comment section में जुरूर बतना अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please वीडियो को like कर दीजिए और ऐसी ही जानकरी के लिए चैनल को subscribe करना ना बुलें कर दो है आपको